जय गुरुदेव। आज हम जानते हैं कहानी मोहिनी शाह की। जी हाँ, मोहिनी शाह नैनीताल के तल्लीताल में रहती थी। ये एक बहुत ही प्यारी छोटी सी बच्ची थी जो बचपन से ही आध्यात्मिक प्रवृत्ति की थी। जब उसे kainchidham के बारे में मालूम चला और बाबा जी के मालूम के बारे में मालूम चला तो उसने अपने माता पिता से उनकी पूरी जानकारी ली और इच्छा जाहिर की कि अब वो बाबा जी से मिलना चाहती हैं। उनके आध्यात्मिक स्वभाव के वजह से माँ पिताजी ने भी उन्हें नहीं रोका। और ऐसे ही एक दिन वो बाबा जी के दर्शन की इच्छा रखते हुए kainchidham पहुंची। लेकिन कहते हैं ना भक्तजनों कि बाबा जी का कुछ पता नहीं रहता था। बाबा जी इस क्षण यहाँ होते थे तो दूसरे ही क्षण कहीं और चले जाते थे। जब तक मोहिनी वहाँ पहुँची, kainchidham पहुँची, ये सन उन्नीस सौ बासठ के आसपास की बात है, जब आश्रम बनना शुरू हुआ था और बाबा जी एक छोटी सी कुटिया में ही बैठकर, तखत में बैठकर भक्तजनों को अपने दर्शन दिया करते थे, उनसे मुलाकात किया करते थे और बात किया करते थे। तो उसी समय की ये बात है। तो जब तक मोहिनी वहाँ पहुँची तो बाबा जी जो है उठ के अपने दूसरे आश्रम जा चुके थे। मोहिनी की भक्ति इस तरीके से अंदर तक बस चुकी थी उसमें कि जब उसको ये पता चलता है उस नन्ही सी बच्ची को कि बाबा जी नहीं है, वहाँ कहीं गए हैं और ये भी नहीं पता कि वो कब तक वापस आएंगे, वो बहुत ही तरह से विचलित हो जाती है, यानी कि अपना आपा खो बैठती है। वो बाबा जी के लिए बहुत ही प्यार से प्रसाद लेके आई थी, यानी कि फल खरीद के लाई थी, बहुत सारा सामान लेके आई थी और बाबा को वहाँ ना पाकर वो उसका जैसे कि मन ही टूट गया। उसने आओ देखा ना ताओ, उसको कुछ समझ नहीं आया। उसने वो फल उठाए और चप्पल पहन के ही बाबा जी की तखत के पास चली गई। जो आश्रम में काम करने वाले लोग थे या जो भक्तजन वहाँ बैठे थे, उन्हें ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, क्योंकि कहते हैं कि किसी भी मंदिर में, किसी भी पवित्र जगह में आप चप्पल पहन के जाएं तो ये उस जगह का अनादर होता है। लेकिन उस उस बच्ची को तो होश ही नहीं था, उसे कुछ नहीं पता था। बस वो बेसुध सी होके सीधे बाबा की तखत के पास चली गई। फलों को बाबा की तखत पे रखा और दोनों हाथों से बाबा की तखत पे मारने लगी, जैसे कि एक छोटा बच्चा हट करते समय करता है, बिल्कुल उसी तरीके से। और शिकायत से करने लगी कि आप कहाँ गए, क्यों गए, आपने मुझे दर्शन क्यों नहीं दिए।
और ये करते करते सारे भक्तजन भी चुपचाप उसको देखने लगे। थोड़ी देर के बाद वो वहाँ से उठी और चली गई एक वृक्ष के नीचे। तो भक्तजनों, ये वो वृक्ष है जिसके नीचे एक शिला है, यानी कि एक पत्थर है, जिस पे अक्सर बाबा जी बैठा करते थे, भजन कीर्तन किया करते थे। और इस वृक्ष की कहानी भी कुछ ऐसी है कि ये एक सूखा वृक्ष था, यानी कि ये एक ऐसा वृक्ष था जो अब सूख चुका था। तो जब बाबा जी इसके नीचे पत्थर पे बैठा करते थे तो भक्तजन इनको मना किया करते थे कि बाबा जी देखो, ये पेड़ सूखा है, किसी दिन आपके ऊपर इसकी कोई टहनी गिर जाएगी, कोई दुर्घटना हो सकती है या कभी किसी भक्त के ऊपर गिर सकती है, तो हम ना इस पेड़ को कटवा देते हैं। लेकिन बाबा जी ने इस बात को बिल्कुल स्वीकार नहीं किया और उन्होंने कहा, जाओ गंगा जल डालो इसमें और देखो ये पेड़ फिर से हरा भरा हो जाएगा। कहते हैं गंगा जल डालने का काम जो है सिद्धि माँ ने संभाल लिया और सिद्धि माँ रोज नियम से उसमें गंगा जल डालने लगी और आज भी कहते हैं वो पेड़ वहाँ है जो बिल्कुल हरा भरा है। तो ये बाबा जी की कृपा से ही बना हुआ पेड़ है। तो बात वापस लाते हैं मोहिनी के ऊपर, मोहिनी शाह के ऊपर कि वहाँ से तखत के पास से फिर वो उठती हुई बिल्कुल उसी बेसुध अवस्था में उस पेड़ के नीचे आ गई और वहाँ बैठकर खूब भजन कीर्तन करने लगी। करती जा रही थी, करती जा रही थी, एक भजन, दो भजन, तीन भजन, और करने के बाद एक क्षण ऐसा आया जब उसने ऊपर पेड़ की तरफ देखना शुरू किया और गोल गोल घूमते हुए राम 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 जप करने लगी। निरंतर राम नाम का जप करते करते कहते हैं कि मोहिनी अचानक से बेहोश हो गई। जब मोहिनी बेहोश हो गई तो सब लोग घबरा गए और उठे। उन्होंने मोहिनी को वहीं आश्रम में विश्राम करवा दिया और उसके होश में आने का इंतज़ार करने लगे। कहते हैं बाबा रात के 12 बजे वहाँ अपने दूसरे आश्रम से वापस आए और आते ही सबसे पहले मोहिनी ओ मोहिनी करते हुए उससे मिलने गए। कैसे पता चला बाबा जी को मोहिनी के बारे में? उन दिनों तो फ़ोन भी नहीं हुआ करते थे, पर बाबा जी थे ना, उन्हें तो सब पता चलना ही था। वो वहाँ जाकर मोहिनी के सिर पे हाथ रखते हैं और देखते हैं कि मोहिनी अब ठीक है और सबसे कहते हैं इसे सोने दो, सुबह इससे बात करूँगा। प्रातःकाल मोहिनी की जब नींद खुलती है तो उसे आवाज़ आती है, मोहिनी, ओ मोहिनी बिटिया, क्या हो गया था बेटा?
मोहिनी दौड़कर बाबा जी के पास आती है, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे बेसुध होकर वो उनकी तखत के पास गई थी। बाबा जी अभी उसी तखत के ऊपर बैठे हुए हैं और मोहिनी बिल्कुल उसी प्रकार जाती है और वैसे ही दोनों हाथों को उनके पाँव में मारने लगती है कि क्यों दर्शन नहीं दिए, जब मैं आई थी तो क्यों दर्शन नहीं दिए। सारे भक्तजन हैरान हो जाते हैं क्योंकि मोहिनी जो पहले दिन तखत पे कर रही थी, अब वही वो उनके चरणों में कर रही थी। ऐसा प्रतीत हो रहा था या ये विश्वास कर लिया जा रहा था कि इसका मतलब कल भी मोहिनी उनको महसूस कर रही थी। उनके बिल्कुल उसी तरीके से उनके चरणों को वहाँ पे महसूस करके उनके पाँव में वैसे ही मार रही थी जैसे कि आज मार रही थी, जैसे कि कोई प्यारी सी बच्ची अपने पिता से लड़ाई करती है। बाबा जी हंसे और बाबा जी ने उसे प्यार से प्रसाद हाथ में दिया। बोला, अरे, चला जाता हूँ कभी कभी कहीं काम से। और मोहिनी आराम से उनके पास बैठकर आ, उनको बहुत सारी उनसे बातें करने लगी। तो बाबा ने कहा कि तू वृक्ष के नीचे क्या कर रही थी? तो मोहिनी ने बोला कि बाबा, मैं वृक्ष के नीचे आप ही से तो बातें कर रही थी। और देखो, जब मैंने ना भजन करते करते ऊपर की तरफ देखा तो वृक्ष के हर पत्ते में मुझे राम लिखा हुआ दिखाई दिया और फिर मैंने राम नाम का जप करना शुरू कर दिया। उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं। बाबा जी भी हंसने लगे, भक्तजन भी सब कुछ समझ गए और मोहिनी खुशी खुशी अपनी इच्छा पूर्ण होने से अपने घर को फिर वापस चली गई। तो इस तरीके से बाबा जी हमेशा जो उनको मन से चाहता है, मन से उनको उनका ध्यान करता है, उन्हें अपनी अपने होने का पूरा एहसास करा देते हैं। आशा करती हूँ ये पार्ट आपको अच्छा लगा होगा। ऐसी ही और कहानियाँ और किस्से लेके मैं फिर आपसे मिलूंगी। जय गुरुदेव।
Ram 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 Ram.